हेलो स्टूडेंट्स, आज हम अपना कृतिका भाग दो का लास्ट चैप्टर मैं क्यों लिखता हूँ का पार्ट समझने जा रहे हैं कि ये पार्ट क्या है। सबसे पहले समझेंगे इसे, इस पार्ट को लिखा किसने। इस पार्ट को अज्ञेय ने लिखा है। अज्ञेय का पूरा नाम है सच्चिदानंद हीरानंद वात्सायन अज्ञेय। अज्ञेय इनको उपाधि दी गई है, इसलिए सब उन्हें अज्ञेय नाम से जानते हैं। इस पार्ट के अंदर क्या है, ये पार्ट जो हमारे राइटर हैं अज्ञेय, वो कहते हैं आखिर मैं क्यों लिखता हूँ, मैंने क्यों लिखना शुरू किया या मैं राइटर क्यों बना। इसीलिए इस चैप्टर का नाम पढ़ा मैं क्यों लिखता हूँ। तो अब हम जानेंगे कि इसमें सबसे पहले क्या शुरू होता है कि राइटर बोलते हैं मैं क्यों लिख रहा हूँ, तो सबसे पहले उनकी विवशता की क्या कारण है कि मुझे विवश होना पड़ता है कि मैं लिखूं। तो यहाँ पर आपको पहला दिखाया गया लेखक लिखने के लिए विवश है कि उसके मन में जो विचार आते हैं उनको व्यक्त करने का वो सबसे सही माध्यम मानता है कि मैं उनको लिखूं। अपनी लिखने की विवशता पर विचार करके जानना चाहते हैं कि आखिर वो क्यों लिख रहे हैं। मैंने बोला ना कि जैसे वो लिखना चाहते हैं कि क्यों लिख रहे हैं वो। वह लेखन का संबंध आंतरिक जीवन और बाहरी जीवन दोनों से मानते हैं। सबसे पहले मानते हैं आंतरिक जीवन से मानते हुए विभिन्न स्तरों पर विचार करते हैं कि उनसे जुड़े लोगों की विशेषताओं को समझना चाहिए। या आंतरिक मतलब हमारे मन के अंदर क्या चल रहा है। जैसे हम बहुत सारे लोगों से मिलते हैं तो हमारे मन के अंदर हर एक इंसान की अपनी एक पर्सनालिटी डेवलप हो जाती है, नहीं ये ऐसा इंसान है, वो ऐसा इंसान है। तो यही चीज़ उन्होंने बताया कि हमने अपने आंतरिक, जो आंतरिक मतलब हमारे अंदर की जो चीजें हैं उनको उबा, कैसे हम किसी को बोल तो नहीं सकते, नहीं आप ऐसे लगते हो, नहीं आप ऐसे लिखते हो। तो उन्होंने सबसे अच्छा तरीका उन चीज़ों को व्यक्त करने का क्या निकाला कि हम अपने आसपास के लोगों, मिलने वाले लोगों की विशेषताएं जो हमारे आंतरिक मन में चल रही हैं उसे हम लिख कर प्रकट कर सकते हैं। ये उन्होंने बेस्ट माध्यम समझा। तो लेखन लिखे बिना लिखने के कारणों को नहीं जाना जा सकता, लिखकर ही लिखने की विवशता से मुक्त हुआ जा सकता है और लेखन को समझा और पहचाना जा सकता है। लेखक के अनुसार सभी लेखकों को कृतिकार अथवा स्वप्नकार नहीं कहा जा सकता। जब आप इस स्टोरी को पढ़ेंगे तो थोड़ा सा उलझेंगे कि आखिर लेखक कहना क्या चाहता है। कहते हैं ना कि जब तक हम किसी काम को करें नहीं तो हमें समझ में नहीं आता कि वो काम कितना मजेदार है। जैसे बोलेंगे कि कार चलाना या बाइक चलाने में जो मजा है तो जो लोग चला लेते हैं उन्हीं को मजा आता है। तो सेम वही चीज है, अगर हम अपने मन के विचारों को, शब्दों को ठीक से लिखने बैठे, कोई कविता या पाठ में पिरोने बैठे, तो जो इस चीज को कर लेगा उसको करने में जो मजा आएगा वो कोई और नहीं कर सकता। तो यहाँ पे उन्होंने ये चीज ये चीज यही की है, लेखक के अनुसार लिखे बिना लिखने के कारणों को नहीं जाना जा सकता। मतलब जिसे जो लेखक है, जो लिखता है, वो जब तक लिखेगा नहीं उसे लिखने का मजा पता नहीं चलेगा। जैसे जो फूडी इंसान होता है, जिसे खाना खाने में बड़ा मजा आता है, तो वो जब तक कोई चीज खा नहीं लेगा उसको मजा नहीं आएगा। सेम वही चीज है, जो लेखक है जब तक वो लिख नहीं लेगा उसे मजा नहीं आएगा। फिर क्या, लेखक ने लिखने की विवशता से मुक्त होने के लिए लिखना ही सही माध्यम समझा। जैसे हम बोलते हैं हम बोरियत दूर करने के लिए, जैसे हम बोर हो रहे हैं तो हम चाहते हैं कि हम कुछ एंजॉय करें, कहीं चलो कहीं घूमने चलते हैं। तो जैसे आपको बाहर अगर घूमना पसंद है या पिक्चर देखना, जैसे सपोज कुछ लोगों को पिक्चर देखना पसंद है, तो अब वो अपनी बोरियत दूर करने के लिए क्या करेंगे? विवशता अपनी, मतलब अभी विवशता है, बोरियत को हम किससे रिलेट करेंगे? विवशता से रिलेट करेंगे। तो अपनी विवशता को दूर करने के लिए हम क्या करेंगे? सबसे जो इंटरेस्टिंग काम हमें लगता है हम उसकी तरफ चलेंगे, और वो इंटरेस्टिंग काम हमारे लिए क्या है? लेखक के लिए लिखना है, और हमें किसमें मजा आ रहा है? फिल्म देखने में, तो हम फिल्म देखने जाएंगे। तो इसको ऐसे रिलेटेड रिलेट कीजिए कि लेखक को लिखने में मजा आता है तो हमें जो काम करने में मजा आता है वैसे ही लेखक को लिखने में मजा आता है। तो यहाँ अपनी व्यवस्था या बोरियत दूर करने के लिए उसे लिखना बेस्ट माध्यम लगता है। और उन्होंने बोला ना, हर लेखक को कृतिकार या स्वप्नकार होना का जरूरी नहीं, जरूरी नहीं है कि वो बहुत अच्छा ही लेखक हो तभी वो लिखेगा, नहीं। आप आ, आ, कोई जरूरी नहीं है कि परफेक्ट होगा तभी वो लिखेगा। जब हम लिखना शुरू करते हैं तभी हम धीरे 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 परफेक्ट होते हैं। जैसे किसी भी काम को हम क्या कैसे करते हैं, कोई भी काम हम जो शुरू करेंगे तो हमसे गलती होंगी और परफेक्ट नहीं होगा, तो हम जैसे जैसे धीरे धीरे करते जाएंगे हमसे परफेक्ट होता जाएगा। तो वो लास्ट लाइन में यही कहना चाह रहे हैं, लेखक के लिए कृतिकार होना यानी कि परफेक्ट होना जरूरी नहीं है कि वो एक ही बार में खूब गद्य और काव्य लिख डाले। वो चाहे तो अपने मन की चीजों को छोटे छोटे छंदों में एक डायरी में भी लिख सकता है। जरूरी नहीं कि काव्य खंडे ही लिख डाले या गद्य खंडे ही लिख डाले, ऐसा कोई जरूरी नहीं है। फिर नेक्स्ट आते हैं, एक रचनाकार आंतरिक दीप चेतना से प्रभावित होकर रचना करता है। कभी कभी बाहरी दबावों से आंतरिक दीप्त होने पर ही रचना लिखी जाती। कहने का मतलब कभी कभी क्या होता है ना कि हम अपने मन को विचार, मन के अंदर जो विचार है लेखक के लिए, जो मन के विचार हैं उन्हें बाहर निकालने का सबसे अच्छा, अच्छा तरीका उसे लगता है कि चलो मैं लिख लेता हूँ। तो ये आंतरिक दबाव हुआ कि भाई मन के अंदर बहुत उलझन चल रही है, हम लिख लेते हैं तो हमारे अंदर का दबाव कम हो जाएगा। कभी कभी बाहरी दबाव पड़ता है। बाहरी दबाव मतलब आसपास घट रही बहुत सी चीजें होती हैं। कभी क्या होता है, कोई ट्रेंड होता है कि नहीं बाहर कोई राजनीतिक, जैसे कभी आ, कभी क्या कहते हैं चुनाव का दौर चलता है तो राजनीतिक परिस्थितियां कभी गर्मा जाती हैं, तो उस दबाव को कम करने के लिए चारों तरफ हम राजनीतिक परिस्थितियां ही सुन रहे हैं, राजनीतिक बातें ही सुन रहे हैं, तो उस दबाव को कम करने के लिए हमने क्या लिखा, एक राजनीतिक लेख लिख दिया। उसी तरह कहीं दंगे हुए, कहीं झगड़े हुए, या कहीं पर देश से रिलेटेड देशभक्ति, मान लो स्वतंत्रता दिवस के आसपास कभी हुआ, तो वो एक बाहरी दबाव, क्योंकि उस समय मौसम में वो चीज़ आ जाती है तो हम क्या करते हैं, उससे रिलेटेड लेख लिख देते हैं। तो ये हमारा बाहरी दबाव है। जो बाहरी परिस्थितियों के दबाव में आकर जो लेख लिखा जाए, जो हमारे आसपास घट रहा है उसके दबाव में आकर जब कोई चीज़ लिखी जाए तो वो बाहरी दबाव कहलाता है। और आंतरिक दबाव मतलब हमारे मन में बहुत कुछ इकट्ठा हो चुका हो और उसे निकालने के लिए हम क्या करते हैं, तब वो जो लिखते हैं वो आंतरिक दबाव होता है। तो आपको समझ में आ गया कि आंतरिक दीप चेतना को प्रभावित करने का मतलब अंदर की चीजों को निकालना, बाहरी परिस्थितियां मतलब बाहर उस समय जो घटित हो रहा है उस चीजों को लेख में लिखना, वो हमारे लिए बाहरी दबाव होता है। कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो रचना के लिए बाहरी दबावों की प्रतीक्षा करते हैं, अर्थात उनके लेखन के दबावों को निर्भरता होती है। मतलब कुछ लोग ऐसे होते हैं कि नहीं, जब कुछ घटेगा तभी हम लिखेंगे, और कुछ लोग ऐसे होते हैं कि बराबर लिखते रहते हैं। तो यहाँ पे बोला लेखक ने क्या है, ऐसे बहुत से लोग होते हैं जो रचना के लिए किसी घटना को घट जाने का इंतजार करते हैं कि जब तक घटना घटेगी नहीं हम नहीं लिखेंगे। तो वही चीजें उन्होंने बोला कि बहुत से लोग उस दबाव का इंतजार करते हैं। लेखक स्वयं के लिए बाह्य दबाव महत्वपूर्ण नहीं है। अगर हम एक लेखक हैं तो हमारे लिए एक छोटा सा कहीं हम बिल्ली का बच्चा देख लेंगे तो उस पर भी हम एक जीवनी लिख सकते हैं। तो लेखक, अगर आप एक सच्चे लेखक हो तो आपको बाहरी दबावों की जरूरत नहीं है, आप कोई भी घटना लेकर उसके ऊपर लिख सकते हो। दबावों के होने पर भी उसमें बसा कृतिकार उससे प्रभावित नहीं होता। अगर लेखक के अंदर एक कृतिकार है, सपोज वो बहुत अच्छा लिख लेता है, तो वो बाहरी दबाव का भी उसके ऊपर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। उस वो जो करना चाहता है वो बहुत ही अच्छा करेगा। वह अपनी दिम चेतना से ही प्रेरित होकर लिखता है। लेखक के अनुसार कृति का आधार मनुष्य की भीतरी व्यवस्था है। वृत्तिकार होकर भी लेखक के लिए भीतरी व्यवस्था को समझना कठिन है। कहने का यहाँ का मतलब क्या है कि जरूरी नहीं है कि हमारे आसपास के दबावों दबाव हम पर असर डालें। अगर हम एक सच्चे लेखक हैं तो मन में होने वाली किसी भी एक छोटी सी घटना को भी हम एक कृति का रूप, कृति का मतलब होता है कि एक किताब, एक बहुत बड़ा उपन्यास लिख देना, एक किताब लिख देना, तो वो कृतिकार कहलाता है। तो यहाँ पर लेखक का क्या मतलब हो रहा है कि हम किसी भी छोटी चीज पे भी पूरी किताब लिख सकते हैं अगर आप सच्चे लेखक हैं। तो यहाँ पर बोलना मैं लिख रहा हूँ क्यों, क्योंकि मेरे मन की व्यवस्था है, मेरे अंदर जो चल रहा है मैं उसे एक किताब में पिरो देना चाहता हूँ, मैं इसीलिए लिखता हूँ। अब उनके आगे अंदर एक और चली क्या इन उस जिस समय ये लिख रहे थे, ये इनका जन्म जो हमारे अज्ञेय जी हैं 1911 के करीबन हुआ, उसके बाद ही हिरोशिमा का अटैक हुआ था, आप सभी को पता है। तो जब इन्होंने हिरोशिमा के बारे में पढ़ा था तो क्या उन्होंने जाना, क्योंकि ये खुद एक साइंस के स्टूडेंट थे, जो अज्ञेय जी थे ये साइंस के स्टूडेंट थे, तो इन्होंने जब उस बारे में पढ़ा तो बहुत कुछ जानते थे, अणु क्या होते हैं, परमाणु क्या होता है, रेडिएशन क्या होता है, मतलब न्यूट्रॉन प्रोटॉन्स और आपके रेडिय-, रेडिएशंस के बारे में वो सब चीज़ें जानते थे। तो जब ये अटैक हुआ तो वो इस सब चीज़ के बारे में विस्तृत जानकारी रखते थे, लेकिन उन्होंने इतना ध्यान इन चीज़ों के बारे में दिया नहीं। कैसे हिरोशिमा में अणु विस्फोट से उन्हें प्रभावित तो किया, उनसे कुछ लेख भी लिखे, उसके ऊपर छोटे-छोटे से लेख भी लिखे। लेकिन क्या हुआ, जब वहां पर उससे पहले क्या होता था, पूर्वी सीमा पर जो सैनिक थे, ये भी इन्होंने एक बार इस, इनका एक लेख है, उन्होंने इसमें लिखा है कि मछलियां लेने के लिए एक नदी में या तालाब में वो बम गिरा देते थे। तो बम गिराने से क्या होता था, मछलियां मर के ऊपर आ जाती थी, चाहिए उनको थोड़ी होती थी और वो मार बहुत सारों को देते थे। तो ये चीज़ भी उनको बहुत प्रभावित करी थी, इस पे भी उन्होंने लेख लिखा था। तो इसी तरीके से जब ये घटना घटी तो इन्हें, हिरोशिमा की घटना घटी तो इन्हें ये मछलियों वाला भी बहुत अच्छे से याद आया कि कहाँ इतनी जरा सी मछलियों के लिए लोग तालाब में पड़ी इतनी सारी मछलियों को मार देते थे। तो युद्ध में उन्होंने ऐसे बहुत से बम फेंके गए, हजारों मछलियां मर गई। जापान में जब हिरोशिमा गिरा तो गिरा तो बहुत लोग काफी वर्षों तक या इवन आज तक उस परमाणु विस्फोट के प्रभाव से प्रभावित हैं। इतना भयानक विस्फोट था वो। तो उन्होंने उस पर लेख तो लिखा, लेकिन जब ये हिरोशिमा गए तो वहां पर तब वहां पर ये ज्यादा समझ पाए। क्या हुआ, एक दिन जब वो हिरोशिमा घूमने गए तो वहां पर सैनिक अस्पताल गए, तो वहां पर तब भी इन्होंने वहां पर प्रभावित बहुत से लोगों को देखा। फिर ऐसे ही घूमते घूमते जब वो वहां पर घूम रहे थे तो क्या उन्होंने सड़क पर चलते हुए एक पत्थर पर रेडियो धर्मिता के प्रभाव को मानव आकृति में छाया, मात्र छाया देखी, पीड़ा घनीभूत हो उठी। मतलब क्या था कि एक पत्थर था, बड़ा सा आदमी के आकार का पत्थर, और वहां पे कोई आदमी खड़ा हुआ था और उसी समय विस्फोट हो गया। अब सपोज विस्फोट यहाँ सामने होगा और आदमी ऐसे खड़ा है, तो क्या हुआ, विस्फोट से वो आदमी तो राख हो गया, लेकिन जो रेडिएशन था वो पीछे आदमी की आकृति बनाता हुआ निकल गया। मतलब आसपास से रेडिएशन निकल गया और जितनी जगह आदमी खड़ा था उतनी जगह पर पत्थर पे रेडिएशन का फर्क नहीं हुआ। तो उस जगह जितनी जगह आदमी खड़ा था उतनी जगह आदमी की आकृति बन गई। तब उन्हें इस चीज का एहसास हुआ कि ये विस्फोट कितना भयानक था, किस हद तक भयानक था कि आदमी जिस जगह खड़ा था उसके आसपास का पत्थर जल गया और जहां आदमी खड़ा था वहां पर आदमी की आकृति बन गई, उतना पत्थर नहीं जला। क्यों? क्योंकि उस जगह पे वो आदमी जल गया था पत्थर की जगह। तो वहां पर उनको उस समय बहुत ज्यादा पीड़ा महसूस हुई, तब उन्हें समझ में आया कि हिरोशिमा में आखिर हुआ क्या था।
फिर विस्फोट की अनुभूति प्रत्यक्ष हो उठी। हमने बताया ना, जो दर्द, जो तकलीफ जो लोग सालों तक झेलते रहे, वो उस समय जो उन्होंने उस समय पेपरों, पेपर, न्यूज़पेपर्स में, लेखों में पढ़ा था और उन्होंने खुद भी लिखे थे, तब उस पत्थर को देखने के बाद वो दर्द उनकी आंखों के सामने प्रत्यक्ष रूप में आ गया। संवेदन की कल्पनाशील बनाए रखने और आत्मा के अनुभवों को महसूस कराया। उनकी अनुभूति आंतरिक थी और वो विवश हो उठे। यहाँ कहने का मतलब है वो देखने के बाद उन्होंने अपने लेख बहुत तुच्छ लगने लगे। जो उन्होंने लेख पहले लिखे थे, उन्हें लगा कि उस उन लेखों में तो हमने कुछ ऐसी चीजें व्यक्त ही नहीं करी जितना तकलीफ यहाँ के लोगों ने महसूस किया। तो आज जब वो ये लिखने बैठे कि आखिर मैं क्यों लिखता हूं, तो उन्हें वो चीज याद आ गई कि जिस समय उन्होंने वो लेख लिखा था वो बाहरी दबाव के कारण था, लेकिन आज जो मैं महसूस कर रहा हूं वो मेरा आंतरिक दबाव है। आंतरिक मतलब मेरे अंदर की पीड़ा अब मेरे लेख में निकलेगी। तो जिस समय उस समय उन्होंने पेपरों में पढ़ा था तो वो बाहरी दबाव था क्योंकि वो बाहर से आ रहा था। आज उन्होंने जब खुद देखा प्रत्यक्ष रूप में वहां जाके, तो उनके अंदर के दबाव ने उनको लिखने के लिए मजबूर किया। उन्होंने इस चीज को अनुभव किया कि वहां पर क्या बीती थी। लेखक अपनी उस भीतरी विवशता से मुक्त हो गया और तटस्थ होकर उसने देखने और समझने की कोशिश करने लगा। मतलब जो भीतर की विवशता थी कि नहीं अब मुझे लिखना ही है, जो था उस विवशता से उसने मुक्त हुआ और उस पीड़ा से, पीड़ा को समझते हुए लिखा, मजबूरी में नहीं। उन्होंने क्या बोला, अब मैं उस पीड़ा को लिख रहा था, अब उस मजबूरी को नहीं लिख रहा था, अब मैं पीड़ा लिख रहा था कि क्या वहां लोगों ने महसूस किया। लेखक के अनुसार अनुभूति की ज्वलंतता ही लिखने का कारण बनती है, स्थिति या व्यक्ति की प्रत्यक्षता अथवा निकटता नहीं। कहने का यहाँ इस लाइन का मतलब समझिए कि जब हम किसी चीज को पूरी तरह जीते हैं, समझते हैं, तो हम ज्यादा अच्छी तरीके से लिख सकते हैं, बनस्पत कोई हमारे पास बैठा है और जो चीज हमें बता रहा है वो उस चीज को हम ज्यादा महसूस करके नहीं लिख सकते। जो दर्द हमने झेला है, उस दर्द को जो देखा है, समझा है, उसे हम अच्छे से लिख सकते हैं, बनस्पत कोई हमें कोई दर्द को बयां करे तब हम लिखें। तो यहाँ इस पाठ में आपको क्या बताया गया है कि आप आखिर जो लेखक है वो क्यों लिख रहा है, ये चीज वो समझ नहीं पाता कि मैं क्यों लिखने बैठा हूं, किस लिए। तो तब जब लिखते लिखते उसे हिरोशिमा का जब कांड याद आता है तो उसे ये लगता है कि आखिर ये बाहरी और आंतरिक व्यवस्था जो थी उस पे जो मैंने लिखा है वो उसमें क्या डिफरेंस था। जब हम अंतर आंतरिक पीड़ा महसूस करते हैं तब हम क्या लिखते हैं और बाहरी जो हमको दबाव मिलता है उसमें हम क्या लिखते हैं। क्योंकि जब हिरोशिमा पे हुआ तब उन्होंने कई लेख लिखे, लेकिन उस समय वो पीड़ा महसूस नहीं कर रहे थे। लेकिन जब वो हिरोशिमा गए और उसके बाद उन्होंने जो लिखा वो आंतरिक पीड़ा थी। तो यहाँ पर दो चीजों पे आपको बेहद ध्यान देना है, आंतरिक व्यवस्था और बाहरी दबाव।
आंतरिक दबाव, बाहरी दबाव क्या होता है और ये किन परिस्थितियों से पैदा होता है। ठीक है, I hope आपको ये चैप्टर बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। हम अपने Next Video में इनके प्रश्नोत्तर को हल करेंगे कि आप इन्हें किस तरीके से लिखेंगे। Okay, bye bye.